स्वागत है आप सभी लोगों का मेरे चैनल science to technology में। मैं anupamvipul आप सभी लोगों का स्वागत करता हूं आज के शो Future Friday में। आज हम लोग बात करेंगे फेल्ड Green टेक्नोलॉजीज के बारे में। तो आइए समझते हैं। तो यहाँ पे समझिए कि एक पूरा पिक्चर आपको समझना पड़ेगा, तभी जाके बहुत बार लोगों को मैं देखता हूँ बह जाते हैं। वो बहने से रोकने के लिए इस तरह का ओवरऑल लुक लेना काफ़ी फ़ायदेमंद साबित होता है। तो हिसाब ये समझिए कि हमारी दुनिया को Green टेक्नोलॉजीज़ का बहुत ज़ोर का ज़रूरत है, क्योंकि जैसे हम लोग चल रहे हैं वैसे कंटिन्यूसली चल ही नहीं सकते, खुद ब खुद उड़ जाएंगे। तो ये एक NEED बनाता है मार्केट में, यानी कि हर गवर्नमेंट, चाहे वो चाइना हो, चाहे वो इंडिया हो, चाहे नेपाल हो, चाहे पाकिस्तान हो, हर कोई इस पर खर्च करना चाहता है। हर कोई चाहता है कि मुझे कुछ ऐसा दो जो ग्रीन काम कर सके। और यहाँ पे इसका मतलब होता है कि जब पूरी दुनिया में डिमांड है तो इंसेंटिव है और अपॉर्चुनिटीज़ है, यानी कि अगर आप इसको मिल्क कर लेते हैं तो आपको पैसा मिलेगा और मतलब नाम भी हो जाएगा, तो बल्ले बल्ले है इसमें और खूब पैसा इसमें बात हो रहा है। यानी कि आप समझिए एनर्जी सेक्टर जो है बिलियंस के ऊपर में बात करता है, मतलब बिलियंस उनके लिए मतलब बहुत छोटा यूनिट हो गया, मतलब गाड़ी खुल रही है एक दो बिलियन, अबे गाड़ी खुला है सौ डेढ़ सौ बिलियन, हाँ अब बात कर रहे हैं। तो ये समझना ज़रूरी है कि यहाँ बहुत बड़ा पैसा आ, ये है और काफ़ी लोग ट्राई कर रहे हैं, जो कि अच्छी बात है, क्योंकि कोई भी एक दिमाग सारा समस्या सॉल्व नहीं कर सकता। मतलब एक आइंस्टाइन आपके सिविलाइजेशन में हो तो कुछ नहीं होने वाला, वैसे आपको कई सारे चाहिए हो, चाहे न्यूटन हो, चाहे स्टीवन हॉकिंस हो, रिचर्ड डॉकिंस हो, ऐसे कई सारे लगेंगे तब जाके आप उस जगह पहुँचेंगे कि हाँ आपका सिविलाइजेशन रेडी है। तो काफ़ी लोग कोशिश कर रहे हैं, तो NEED है, लोग कोशिश कर रहे हैं, तो हकीकत आ जाता है यहाँ पे। तो हकीकत यह है कि बहुत सारे चीज़ का बहुत सारा परत होता है और वो परत जो होता है वो सारे सक्सेसफुल होने चाहिए, लेयर्स जो हैं सारे सक्सेसफुल होने चाहिए, तभी आपके पास फंक्शनल प्रोडक्ट होगा। क्योंकि ये समझना बेहद ज़रूरी है, लैब में करना, प्रोटोटाइप बनाना, ये सब आसान है। और जो लोग लैब में काम करते हैं प्रोटोटाइप बनाना मतलब नहीं बहुत मुश्किल ना, वो सब बच्चों को खेलने का चीज़ है, क्योंकि उसके ऊपर उसका दादाजी लेयर है जिसे हम लोग कहते हैं इकोनॉमिक्स। इकोनॉमिक्स इतना पावरफुल है कि जो भी चीज़ बन चुका है, सक्सेसफुल हो चुका है, प्रूवन हो चुका है, उसे ये कैंसिल कर सकता है कि भैया तुम हट जाओ इस दुनिया में, वापस तुम्हारा ज़रूरत नहीं पड़ेगा। तो ये समझना बहुत ज़रूरी है। हकीकत बहुत कड़वा होता है, क्योंकि आपको लग, काफ़ी लोगों को लगता है अरे यार लैब में इंजीनियर्स काम कर रहे हैं, खूब मेहनत कर रहे हैं, वो आसान स्टेज है। प्रोटोटाइप बनाना वो सब आसान स्टेज है। अभी तो आपका मेन बैंड बजना शुरू ही नहीं हुआ है। जब आप इकोनॉमिक्स आपकी बैंड बजाएगी तब आपको समझ में आएगा। और यहाँ पे ये समझिए कि बहुत सारा वेरिएबल्स होता है जो आप कंट्रोल करते हो, लेकिन बहुत सारा और होता है जो आप बाहर से कंट्रोल होता है। एग्जाम्पल के तौर पे आपने कोई डेवलपमेंट बना रहा है, आप कुछ टूल पे डेवलपमेंट कर रहे हो, अब बाहर मार्केट का प्राइसेस चेंज हो गया जिस पे आप ध्यान नहीं दे रहे थे, आपको पता भी नहीं चलेगा कि आप जो प्रोडक्ट बना रहे थे उसका एक मार्केट था, वो मार्केट आया, खत्म भी हो गया और आप अभी तक प्रोडक्ट बना ही रहे हैं। ये हो चुका है लोगों के साथ, तो ये समझना बेहद ज़रूरी है। इसीलिए कॉस्ट हमेशा मायने रखता है। जैसे काफ़ी जगह पे लोग कहते हैं न्यूक्लियर क्यों नहीं कर लेते, टका कौन देगा उसका, हर जगह घूम फिर के हिसाब वही आता है, टका कौन देगा उसका। अभी हमारे पास ऐसी ही बैंडबाजी पड़ी है, पैसा नहीं है और उसमें आप बोल रहे हो कि न्यूक्लियर डाल दो, कौन अफोर्ड करेगा। तो ये बात समझना बहुत ज़रूरी है। बहुत जगह बहुत आसानी से लगता है कि ये क्यों नहीं कर लेते। जनरली मैं 99% गारंटी के साथ कह सकता हूँ या तो उसमें कोई डिफेक्ट है या तो टका का बात है, और ऑलमोस्ट समझ के चलिए टका का ही बात होता है। तो ये समझना बहुत ज़रूरी है कि बहुत सारा आउटसाइड वेरिएबल चेंज होकर आराम से ऐसा कर सकता है कि अरे आप सोच रहे थे ये प्रोडक्ट बनाएंगे, इसे रिलीज़ करेंगे और पैसा कमाएंगे, अरे चलिए खत्म, वाइप आउट प्रोजेक्ट खत्म, दी एंड।
ये हकीकत में हो चुका है। तो सिर्फ दो एग्जाम्पल लेंगे ताकि आप लोगों को थोड़ा समझ में आए कितना सीरियस बात है ये। तो सबसे पहला बात करते हैं Solar Thermal. तो Solar Thermal आइडिया जो है सबको बहुत अच्छा लगता है और ये आइडिया बहुत पहले से चल रहा है मार्केट में, नाइनटीन नाइंटी से भी समझ लीजिए पहले से चल रहा है। कारण यह था कि आइडिया सिंपल है, क्योंकि आपको सिर्फ चाहिए मिरर, मिरर को घुमाने के लिए मोटर और स्टीम सिस्टम। स्टीम सिस्टम तो हर कोल पावर प्लांट में इस्तेमाल होता है, हर न्यूक्लियर में इस्तेमाल होता है, तो उसका पता है कैसे किया जाता है, गैस पावर प्लांट सब पता है। और उसमें काफ़ी सारे लोगों का आया कि यार मोल्टन सॉल्ट डाल दिया जाए तो मोल्टन सॉल्ट का ये फ़ायदा होगा कि आपको एनर्जी स्टोरेज भी मिल जाएगा। तो आइडिया तो सबको जी जी लगा कि अरे भाई सारा समस्या सॉल्व हो जाएगा, सन से एनर्जी मिल रहा है, बल्ले बल्ले। एनर्जी निकालने के लिए आपको एडवांस सेमीकंडक्टर नहीं चाहिए, क्योंकि जिस टाइम ये सब प्रोजेक्ट मार्केट में खूब चल रहा था, ये समझना जरूरी था, सोलर पैनल था, लेकिन सोलर पैनल का कॉस्ट जो था पागल जैसा महंगा था। लेकिन आप लोग अभी अगर ध्यान देते होंगे तो हर जगह हर फार्म जो बन रहा है, इक्का दुक्का फार्म बन रहा होगा कॉन्सेंट्रेटेड सोलर वाला, म-, अ, मतलब नॉर्मल आपको केसेस में जनरली आपको सोलर फोटोवोल्टिक्स ही दिखेगा। ऐसा क्यों हो गया कि इस तरह का technology नहीं आ रहा है मार्केट में? मतलब हर दस, मतलब समझिए पाँच छः बन रहे हैं तो एक ठो कहीं दिखा रहा है, अनाउंस हो रहा है कि यहाँ पे ये मिरर वाला सिस्टम किया जाएगा। ऐसा कैसे हो गया जबकि ये पहले आया था मार्केट में, Solar Thermal मार्केट में पहले आया और काफ़ी टाइम तक लोगों को लगा कि ये सारा समस्या सॉल्व कर देगा क्योंकि इसमें मोल्टन सॉल्ट भी है जो एनर्जी स्टोरेज के तौर पर कर देंगे। तो हिसाब ये था कि इस डिज़ाइन को किसी ने किस नहीं किया। किस करना बहुत ज़रूरी होता है इस इंजीनियरिंग में, कीप इट सिंपल सिली। अगर आपने किस नहीं किया आपका डिज़ाइन को, आप गए, आपका बोरिया बिस्तर पैक। तो हकीकत यही हुआ, सब कंपनी ने बनाया और सबका हिसाब ये आ रहा था कि ये खर्चा बहुत ज़्यादा मांगता है, यानी कि इसको चलाने का कॉस्ट, यानी कि आपने प्लांट बना लिया, ठीक है, बल्ले बल्ले जितना कैपिटल लगा चलो गया, आप बिजली बेचना शुरू किया, उससे आपका आना शुरू हुआ, ठीक है। अब बात है पर मंथ आप कितना खर्च कर रहे हो प्लांट को जिंदा रखने में, वो बहुत ज़्यादा होता है क्योंकि मैकेनिकल कॉम्प्लेक्सिटी बहुत ज़्यादा है, बहुत ज़्यादा आपके पास, मतलब समझिए जितने हीलियोस्टैट्स हैं, हर हीलियोस्टैट्स को आपको मॉनिटर करना होगा, मेजर करना होगा, रिपेयर करना होगा, फिक्स करना होगा, ऑयल करना होगा, लुब्रिकेशन करना होगा, ग्रीसिंग करनी होगी, क्लीन करना होगा, सारा चीज़ जोड़ के। और ये तो मैं सिर्फ अभी हीलियोस्टैट का बात किया, फिर यहाँ पे मोल्टन सॉल्ट के बारे में जो हल्ला हो गया कि मोल्टन सॉल्ट से ये हो जाएगा, ये हो जाएगा, बहुत बढ़िया, लेकिन कोई ये नहीं बताता मोल्टन सॉल्ट मोल्टन रहने के लिए उसके पास सिर्फ 500 डिग्री सेल्सियस का रेंज होता है, यानी कि अराउंड 1100 डिग्री सेल्सियस तक आप बॉईल कर दो, बल्ले बल्ले वो लिक्विड बन गया, अति उत्तम। लेकिन जब आप उससे ठंडा करके, मतलब यानी स्टीम बना रहे हो और स्टीम से टर्बाइन चला रहे हो, उस टाइम सॉल्ट ठंडा हो रहा है, ऑब्वियसली आप उससे एनर्जी निकाल रहे हो, वो ठंडा हो रहा है। प्रॉब्लम यह है कि इस पर आपको ब्रेक लगाना है, आपको कुछ भी हो जाने में उसको 500 डिग्री सेल्सियस से नीचे नहीं उतरने देना है। और अगर वो 500 डिग्री सेल्सियस से नीचे ठंडा हो गया, जो कि होता है, मान लीजिए प्लांट कम हुआ या सोलर फ्लक्स कम आया उस दिन, क्लाउड्स आ गए या कुछ हुआ, या आपने बहुत ज़्यादा एनर्जी निकाल दिया, सॉल्ट जो है, जो लिक्विड है, मोल्टन है, वो सॉलिड हो जाता है और पाइप गया, पाइप पूरा काट के निकाल के फेंकिए, आप उसको दोबारा कुछ नहीं कर सकते। ये हो चुका है। इसीलिए सब लोग जो एकदम तुरंत देखे उछल जाता है इसमें, यू नो एनर्जी स्टोरेज है, उसका कोई ज़रूरी नहीं है, खासतौर पे मोल्टन सॉल्ट के साथ, क्योंकि एक फॉल्ट का सीधा मतलब था कि चलिए भैया ये पूरा पाइप काट के फेंकिए। और ये कई बार हुआ, कई सारे प्लांट्स में हुआ कि सपना तो बहुत दिखा दिया, लेकिन जब रियल में डेवलपमेंट आया कि ठीक है भैया दिखाइए इसको डिलीवर करके ट्वेंटी फोर इंटू सेवन, एक दो बार चलता है, अरे सर थोड़ा ज़्यादा ठंडा हो गया, सॉल्ट जम गया, गया।
ये कई बार होता है। तो ये समझना बहुत ज़रूरी है कि मैकेनिकल कॉम्प्लेक्सिटी ऐसा चीज़ है जो अच्छे अच्छों की वाट लगा लेगा। तो मैकेनिकल कॉम्प्लेक्सिटी जितना दूर रह सके उतना बल्ले बल्ले, और ये सब में बहुत ज़्यादा होता है। और मेंटेनेंस कॉस्ट जो है वो आपको सीधा सीधा एक दिन में नहीं असर पड़ता है, लेकिन बार बार असर पड़ते चला जाता है। ऐसा क्यों? क्योंकि जो लोग आपके यहाँ काम कर रहे हैं वो सैलरी रेज तो मांगेंगे ना कि भैया ठीक है, जैसे हम लोअर लेवल स्टाफ ही हैं तो वो पहला साल कुछ नहीं मांगेंगे, बोले दूसरा मतलब सर थोड़ा कीजिए, तीसरा में आप नहीं दोगे तो वो चल जाएंगे कहीं और, और फिर आपको दूसरे स्टाफ लेना, फिर उनको ट्रेनिंग का कॉस्ट देना पड़ेगा, फिर घूम फिर के आप ही का नुकसान होगा। तो हिसाब ये रहता है मेंटेनेंस का। एग्जाम्पल के तौर पे जैसे ये हीलियोस्टैट्स हैं, ये मतलब यहाँ पे ये समझिए पैराबोलिक मिरर इस्तेमाल किया जा रहा है, इसको साफ करने के लिए कितना तिगड़म वाला ट्रक चाहिए होगा वर्सेस ये रोबोट है जो आपका पीवी पैनल पे आराम से साफ कर देगा। ये सब जगह मिलने लगा, इंडिया में मिलने लगा, और आजकल तो बहुत सारे बहुत लंबा लंबा स्टैंड होता है, इस पर रोबोट आराम से चलते चलते साफ करते रहता है। आपको दोनों को साफ करना ज़रूरी है, लेकिन इसको साफ करने के लिए तिगड़म वाला मशीन चाहिए, ये रोबोटिक है, यानी कि आपका कितना स्टाफ लगेगा पर मेगावाट वो बहुत कम होता है इसमें, उसका असर बहुत लंबा ये चलता है, बहुत सस्ते प्रॉफिट आता है इससे। तो हिसाब वही समझिए कि मोल्टन सॉल्ट के नाम पे जो हल्ला कर दिया गया कि मोल्टन सॉल्ट से कर लेंगे सब चीज़ हल्ले हो जाएगा, वो बहुत फ्राजाइल technology है। यानी कि कुछ भी गलती हुआ, किसी भी कारण से वो टेम्परेचर लॉस कर गया, यानी 500 डिग्री सेल्सियस से नीचे आ गया, वो सॉलिड बन जाता है। सॉलिड बनने के बाद आपका सारा चीज़ गया, कहाँ सॉलिड बना उस पर है। जैसे अगर हीट एक्सचेंजर में गया, पूरा हीट एक्सचेंजर फेंकिए, पाइप में सॉलिड हो गया, पाइप फेंकिए, मतलब ये चेम्बर जनरली बर्दाश्त कर सकता है, मतलब जहाँ पर आप स्टोर कर रहे हैं, लेकिन उसके सिवा कहीं और भी वो सॉलिडिफाई हुआ, गया काम से। तो ये समझना बहुत ज़रूरी होता है कि आइडिया बहुत अच्छा लगा सबको कि अरे सस्ता है, सस्ते में निपट जाएगा, एनर्जी स्टोरेज भी मिल जाएगा। जब रियल में किया गया ये बार बार फेल हुआ। इसीलिए आपको हर 10 प्लांट में अगर आप एवरेज करने जाएंगे 99% केसेस में आपको सोलर पीवी मिलेगा, ना कि सोलर कॉन्सेंट्रेटेड मिलेगा। कारण यही है। और अब तो सोलर कॉन्सेंट्रेटेड में कई जगह बात भी नहीं किया जाता कि इसमें हम एनर्जी स्टोरेज डालेंगे, शांति से सब लोग ऑयल से करने लगे। पहले तो ये सॉल्ट करते थे, अब ऑयल कर रहे हैं, क्योंकि एटलीस्ट बिजली निकालना काम सस्ता हो जाए। लेकिन अब फिर अब वो नहीं है कि भैया ये एनर्जी आपको रात को भी देगा, तो घूम फिर के पीवी जैसा ही आ गया ना। तो हिसाब वही रहता है कि ये समझना बेहद ज़रूरी है, डिज़ाइन को किस किया गया है कि नहीं। अगर किस किया गया है तो चल सकता है, किस नहीं किया गया है, जो अपोनेंट है जिसने किस किया है वो आगे चल जाएगा। ये समझना बेहद ज़रूरी है। ये Solar Thermal को फ्लॉप कर दिया ये, क्योंकि समझिए गरीब देशों के लिए बहुत अच्छा औजार है, क्योंकि इसके लिए मतलब समझ रहे पाँच छः लेयर का पीएचडी नहीं चाहिए इसको संभालने के लिए, कोई भी कर सकता है, लेकिन फेल हो गया। अब फिर बात करते हैं जिस technology का फेलियर देख के मतलब मेरा दिमाग ही हिल जाता है बार बार, Algae Biofuel. Algae Biofuel ये समझिए कि ये बहुत पहले स्टार्ट हुआ था इसका रिसर्च। कितना पहले? वर्ल्ड वॉर टू में स्टार्ट हुआ था। वर्ल्ड वॉर टू में जब लोगों को समझ में आया कि फ्यूल का कीमत कितना होने वाला है एक वॉर में, तो पानी की तरफ पैसा बहाया गया, रिसर्च पे रिसर्च किया जा रहा था। और ये समझिए कि किया तो इन्होंने रिसर्च अब बल्ले बल्ले, लेकिन उसका ठंडा पड़ गया क्योंकि वॉर शांत हो गया, डिमांड कम हो गया, ठंडा पड़ गया। लेकिन फिर एक बार दोबारा इसमें इंटरेस्ट आया, ऑयल एम्बार्गो जब यूएसए में किया गया था 1970 के आसपास, जो अब अरब्स ने बोला हम आपका ऑयल काट देंगे, तो धड़धड़ा के तेल का दाम भाग गया, तेल का दाम भाग गया। दोबारा ये सब रिसर्च को स्टार्ट किया गया Algae Biofuel पे। और हिसाब ये था कि Algae Biofuel ज़रूरी नहीं कि सिर्फ एलजी पे हो, सी वीड के बारे में भी बात किया जाता है, क्योंकि जिनके पास कोस्ट है सीवीड तो फ्री का मिलेगा, तो सीवीड से ही क्यों ना ऑयल निकाल लिया जाए। तो बात है कि आ, मतलब यहाँ पे सीवीड एलजी को रॉ स्टॉक के तौर पे इस्तेमाल करेंगे और उससे निकाल लेंगे। और हिसाब ये बताते हैं, साइंटिफिकली बात करते हैं, बेस्ट अल्टरनेटिव फ्यूल है।
और इसमें फार्म लैंड नहीं लगता। आप कॉर्न से बना सकते हैं, लेकिन बात है कि कॉर्न से अगर आप कुछ बना रहे हैं, चाहे शुगर केन से बना रहे हैं, आप लूट रहे हो अपने आप को। क्यों? क्योंकि वो ज़मीन खाना बनाने के लिए होना चाहिए था, खाना का दाम बढ़ जाएगा अगर आप ऐसा करेंगे, जो कि हो चुका है। काफ़ी कंट्री बेवकूफ़ी कर दी है कि इसमें कूद के, जबकि Algae Biofuel को ये नहीं चाहिए। आप कहीं पर भी कर सकते हैं इसको। Algae Biofuel के लिए मतलब आपको रेगिस्तान है, रेगिस्तान के ऊपर बना के कर लीजिए। जैसे ये ओपन पिट है, बहुत सारा क्लोज सेल डिज़ाइन है, जो आपको करना है जैसे करना कर दीजिए। और इसका सबसे बड़ा बढ़िया आउटपुट है, ये केमिकल एनर्जी देता है एंड में, जो हर चीज़ चला सकता है। यानी कि आपको फाइटर जेट उड़ाना है उड़ाइए, पैसेंजर जेट उड़ाना है चलाइए, ट्रक चलाना है चलाइए, मतलब कोई चेंज होगा नहीं। ये फॉसल फ्यूल ही बना रहा है घुमा फिरा के। फॉसल फ्यूल है क्या? हाइड्रोकार्बन जो कि प्लांट ने बनाया, उसे आपने धरती के अंदर दबा दिया, धरती उसे धीरे धीरे कंप्रेस करके उसे सारे वॉलेटाइल्स को निकाल दे रहा है, कुक कर दे रहा है, बेसिकली उसको ये कर रहा है, उससे मॉइस्चर हटा दे रहा है, सब चीज़ एकदम सॉलिड बेक कर दे रहा है धीरे धीरे, और वो क्रूड ऑयल बन जा रहा है। यहाँ पे आप क्या कर रहे हो, आपका एलजी जो है हाइड्रोकार्बन बना रहा है, अति उत्तम। अब हाइड्रोकार्बन को आप डायरेक्ट निकाल रहे हो, बस आप उसे ये नहीं कर रहे हो कि धरती में दबा के पाँच छः मिलियन ईयर तक कुक करने तो वो नहीं कर रहे हो, आप डायरेक्ट कर रहे हो। तो क्या इससे कार्बन डाइऑक्साइड ऐड होगा एटमॉस्फेयर में? नहीं। क्यों? क्योंकि जिस टाइम एलजी बन रहा है, और एलजी अभी आप बना रहे हो, मतलब आज आप एलजी बना रहे हो, कल उसको जला दोगे, और ये और उसके बाद बंद थोड़ी कर दोगे, आप इसको कंटिन्यूसली करते हो, तो ये कार्बन डाइऑक्साइड को साइकिल करने लगता है। नया कार्बन डाइऑक्साइड एटमॉस्फेयर में नहीं ऐड करता। जब हम लोग हाइड्रोकार्बन जलाते हैं जो कि फॉसिल फ्यूल से आया है, तो साइड इफेक्ट ये होता है कि हम लोग वो हाइड्रोकार्बन निकाल दे रहे हैं जो धरती ने एग्जैक्ट कर दिया था कि भैया तुम हट जाओ, हमारे इकोसिस्टम से हट जाओ। हम लोग समझिए इनका टट्टी को वापस अंदर डाल दे रहे हैं। यहाँ पे वैसा नहीं किया, यहाँ पे ये साइकिल हो रहा है। तो साइकिल होने का फ़ायदा, नया कार्बन डाइऑक्साइड ऐड नहीं होता, एटमॉस्फेयर गर्म नहीं होता, और ये हर एक समस्या को सुलझा देता है। और ट्रक के लिए ईवी नहीं काम करता, कोई प्रॉब्लम नहीं है, डीजल काम करेगा, जेट इंजन नहीं बना सकता, कोई प्रॉब्लम नहीं, ये काम करेगा, कुछ बदलना पड़ेगा कोई फर्क नहीं पड़ने वाला, सब किया जा सकता है। तो बोलेंगे हर मामले में ये बेहतर है, मतलब एक्चुअल लोग बना चुके हैं। और ये बात समझना जरूरी है, नाइनटीन सेवेंटी से काम चल रहा है, नाइनटीन एटी में मतलब कंपनीज हैं, आपको औजार मिल जाएगा, टूल मिल जाएगा, इंजीनियर्स मिल जाएंगे जो इसको काम करते हैं, तो हर जगह इसको क्यों नहीं इस्तेमाल करते। बात यह है कि ये हमेशा वो चिकन एंड एग सिचुएशन फंस जाता है कि इसका साइज़ बहुत छोटा है, यानी कि जितने भी प्लांट्स बनाए जा रहे हैं बहुत छोटे छोटे हैं, और छोटे प्लांट का होता है कि भैया वो ज़्यादा प्रॉफिटेबल होते ही नहीं है, और बड़ा प्लांट बनाने से लोगों को प्रॉफिट दिखा तो हम बनाएंगे, बड़ा होगा तो ही प्रॉफिट होगा, छोटा में प्रॉफिट नहीं होगा, वो देखा देखी ये फंस जाता है। और इसको सक्सेसफुल करने का काम सिर्फ गवर्नमेंट कर सकती है, कोई और प्राइवेट एंटिटी इस पर उतना हाथ नहीं मार सकता। जैसे कि एग्जांपल के तौर पे यूएस ने जो मतलब युद्ध किया है अफगानिस्तान सबके केसेस में, उसमें एक दिन का खर्चा में ये पूरा प्लांट बनाया जा सकता है। ये बात एकदम सही है कि इसका अगर अभी फ्यूल बनाता है कोई प्राइवेट कंपनी, ऑलमोस्ट तीन गुना या चार गुना ज़्यादा महंगा होगा तेल से। लेकिन अगर मान लीजिए गवर्नमेंट इस पर खर्च करती है, जो कि कर ही रही है, आपका युद्ध में कर रही है, ऑयल इंपोर्ट्स करने में भी खर्चा होता है और आप वनरेबल हो जाते हैं कि वहाँ से ऑयल इंपोर्ट काट दिया जाएगा तो आप लटक जाओगे। तो ये अगर ऐसा कर देते हैं कि भैया ठीक है, नहीं हम अपना बहुत खर्चा होगा, मतलब ये सस्ता चीज़ नहीं है, लेकिन अगर गवर्नमेंट खर्चा करके धीरे धीरे इसको बनाती है, धीरे धीरे फुल स्केल करती है, मतलब पहला साल बहुत पैसा डूबेगा, दूसरा साल थोड़ा कम डूबेगा, तीसरा साल थोड़ा और कम, समझ रहे हैं, लाल से लाल से लाल से स्टार्ट होगा, फिर ग्रीन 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 जाने लगेगा कि अब आपके पास अपना इकोसिस्टम है, आपको तेल बाहर से खरीदने की जरूरत नहीं, आप अपना तेल बना सकते हो, आप अपना ऑयल रिजर्व खुद से रिचार्ज कर सकते हो।
सब समस्या सॉल्व हो जाएगा। लेकिन ये कभी नहीं सक्सेसफुल हुआ। कारण वही था कि इसको चाहिए था कि भैया छोटा में डेमो करो, लेकिन डेमो में वो कभी सक्सेसफुल नहीं होगा क्योंकि छोटा में ये काम नहीं करेगा उतना अच्छा से, मतलब काम करेगा एज इन आपका डीजल निकलेगा, डीजल आप इंजन में डालिए चलाइए, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन वो हमेशा वही गोल गोल, यार प्रॉफिट उतना नहीं होगा, अरे बड़ा बनाओगे तो ही प्रॉफिट होगा। तो ये समस्या के कारण Algae Biofuel हमेशा फेल हो जाता है। ये one of the most advance technology, और इसका तो अब तो जापान जापानीज लोग इस्तेमाल कर रहे हैं कि ज़मीन साफ़ करने के लिए और वेस्ट वाटर को साफ़ करने के लिए, क्योंकि ये हैवी मेटल्स को निकाल सकता है पानी से। मतलब आप जो सुएज वाटर है उसको डाल दीजिए, ये साफ़ सुफ करके चकाचक दे देगा। तो समझ रहे हैं, ये one of the latest and greatest technology, लेकिन कभी इसका यूज़ नहीं होता। हर जगह लोग ईवी का बात कर रहे हैं, ये बोलेगा भैया हम आ जाएंगे ना, बाकी सब ईवी हट जाएगा, कोई टेंशन नहीं, किसी को कुछ करने का चेंज करने का जरूरत नहीं है। लेकिन वही है कि इसका हमेशा वो चिकन एंड एग सिचुएशन में, मतलब अगर कोई गवर्नमेंट सीरियस है अपना भविष्य के मामले में, इस पर खर्च कर दिया कुछ साल तक, कुछ साल तक करना होगा, एक दिन में नहीं होगा, कुछ साल तक करना होगा, तो उसके बाद बोले भाई हमारा अपना हो गया, हमारा तेल का अपना टेंशन है, हमें ज़रूरत नहीं है ईवी technology का, हम अपना संभाल लिए। अब बात करते हैं यहाँ पे आप क्या सीख सकते हैं। तो ये सीखना बहुत ज़रूरी है कि मैं बार बार बताता हूँ, इकोनॉमिक्स फाइनल बॉस है। काफ़ी लोगों का काफ़ी सारा कमेंट्स देखे बार बार ये आता है कि इकोनॉमिक्स को ध्यान नहीं देते, कि मतलब ऐसा होता तो ऐसा क्यों निकला, टका टका घूम फिर के सर का माई बाप पास टका होता है, ये समझना बहुत ज़रूरी है। और technology को बहुत आगे सोच के चलना होता है। यहाँ पे अगर आप एक ऐसी technology बना लेते हैं जो कि बहुत बढ़िया technology है, जैसे मैंने बताया algae biofuel one of the best technology है, सारा समस्या सॉल्व करता है, solar energy, chemical energy output, काम खत्म, और दिमाग लगाने की जरूरत नहीं है। और प्लस आप बोले नहीं बहुत बड़ा ज़मीन खाएगा, यूएसए का हिसाब में आया है, मतलब ये यूएस के डिपार्टमेंट ऑफ एनर्जी का खुद का कैलकुलेशन है कि जितना जगह में वो कॉर्न उगाते हैं उसका वन सेवन्थ में ये पूरा देश का फ्यूल का NEED खत्म कर सकते हैं। बहुत बड़ा जगह होगा, लेकिन बात है यूएसए बहुत बड़ा है, मतलब India के केस में भी आप आराम से छोटा सा एरिया, मतलब थोड़ा सा साउथ India में, थोड़ा सा रेगिस्तान में करना है, और पूरा राजस्थान का जो थार डेजर्ट है वहीं कर दीजिए ना, फर्क नहीं पड़ेगा, मतलब आराम से हो गया, हो गया, सारा तेल हो गया, टेंशन ही नहीं लेना है। तो हिसाब वही रहता है कि technology आप कितना भी अच्छा बनाएं, अगर वो प्रॉफिटेबल नहीं होता है तो आपके पास कुछ नहीं है। ये समझना बेहद ज़रूरी है। प्रॉफिटेबिलिटी को आप अपना एनिमी समझ के नहीं काम कर सकते। आपको समझना है कि मैं आपको बेहतर technology बेच रहा हूँ जो आपको अमीर बनाएगा, तब आप technology बेच सकते हो, जो कि सोलर फोटोवोल्टिक के साथ हो गया। लोग घर में क्यों लगाने लगे, प्रॉफिट होने लगा उससे, इसीलिए खुद ब खुद वो सक्सेसफुल होने लगा। पहले गवर्नमेंट बहुत सब्सिडी देती थी, बहुत ये करती थी, अब उतना नहीं दे रही है, ज़रूरत नहीं है, क्योंकि प्रॉफिट हो रहा है, लोग खुद ब खुद कर रहे हैं, खुद ब खुद वो सेल्फ साइकिलिंग हो रहा है। सेम भी विंड फार्म के साथ भी वही होने लगा। तो ये समझना ज़रूरी है कि जो भी इस पर रिसर्च कर रहे हैं उसको सारे फील्ड्स पर ध्यान होगा। जैसे एग्जांपल देता हूँ, ये एक कंपनी थी जो काइट से विंड एनर्जी निकालना चाहती थी, और इनका लॉजिक एकदम सही था कि बहुत बड़ा विंड टर्बाइन बनाने में बहुत ज़्यादा पैसा आएगा, लुट जाएंगे, कोई नहीं कर पाएगा, और जब तक आप बहुत बड़ा नहीं बनाते बहुत ज़्यादा एनर्जी नहीं निकाल सकते। तो इन्होंने कंपनी किया, दस साल लगभग I think काम किया है। मैंने नीचे एक घंटे का पिक्चर दे दिया इनका, मतलब इन्होंने जो कंपनी का आर्किविस्ट को हायर किया था उसने पूरा एक पिक्चर बनाया है।
और आप देख सकते हो कंपनी कैसे, मतलब ये प्रॉब्लम है, इसे हम सॉल्व करेंगे, ऐसे ऐसे, मतलब पूरा ये दस साल का स्टेप्स है, और आप एंड में देखोगे ये फ्लॉप हो जाती है। तो और ऐसा नहीं है कि मतलब कंपनी को नहीं पता चला, इनको बात था कि जिस टाइम स्टार्ट किए थे ऑफशोर विंड फार्म का दाम जो था वो इतना ज़्यादा था, उनको पता था ये चल जाएगा, लेकिन जब तक इसको ये फाइनलाइज करे, रेडी करने लायक हुआ है, रिसर्च एंड डेवलपमेंट हुआ, इसका कीमत ऑफशोर से ज़्यादा आने लगा क्योंकि ऑफशोर का दाम घट चुका था। और ये लोग ध्यान नहीं दिए थे कि ऑफशोर इतना स्पीड से डेवलपमेंट मार रहा है। तो ये समझना जरूरी है, आप जहाँ पे भी काम कर रहे हैं आगे पीछे भी देखिए कि उस फील्ड में क्या हो रहा है। जैसे कि कॉन्सेंट्रेटेड सोलर के केस में उन्होंने दो हज़ार दस में मान लीजिए और अलाउड किया है कि भैया आप ये बना लो क्योंकि ये सस्ता पड़ेगा। दो हज़ार दस का सोलर पैनल का दाम देख के आप ये गेस करोगे तो ये बात सही लगेगा, लेकिन दो हज़ार बीस का सोलर पैनल का दाम देखोगे यार ये तो घोटाला हो गया, हम तो डूब गए। तो ये समझना बहुत ज़रूरी होता है, आपको सारे फील्ड में अटेंशन देना पड़ेगा। और मैंने यहाँ सिर्फ दो एग्जाम्पल दिया, ऐसा नहीं कि सिर्फ दो ही है, बहुत सारे और है। जैसे ये आ, मिनका करके जो काइट से विंड टर्बाइन बनाना चाहते थे, दूसरा बायोगैस, इंडिया में बायोगैस का बहुत गंदा फेलियर हुआ है, मतलब कि गवर्नमेंट चाहती थी ऐसा छोटा छोटा बने जो कि काम ही नहीं करेगा, और इसी के चलते हम लोग बायोगैस को ठीक से यील्ड नहीं कर पाए। और बायोगैस बनाने से बहुत फ़ायदा होता है, पहला तो कार मतलब पोल्यूशन कम होता है क्योंकि मीथेन बहुत बड़ा ग्रीन हाउस गैस है, वो नहीं होता, बल्ले बल्ले। दूसरा फ्यूल मिल रहा है, अति बल्ले बल्ले, फर्टिलाइज़र मिल रहा है, अति बम बम, लेकिन कर नहीं पाए क्योंकि गवर्नमेंट ने मतलब सही स्केल पे उसका डिप्लॉयमेंट नहीं किया। तो ये समझना बहुत ज़रूरी होता है, जब भी आप कोई रिन्यूएबल टेक्नोलॉजीज देख रहे हैं या उस पर काम कर रहे हैं या रिसर्च कर रहे हैं तो इकोनॉमिक्स को ज़रूर ध्यान दें और फील्ड में अगल बगल सब चीज़ को देखें कि सोलर क्या इसको बीट कर सकता है, क्या इसे विंड बीट कर सकता है, क्या इसे, जैसे एनर्जी स्टोरेज के मामले में सब लोग बात कर रहे हैं तो क्या अरे आप मैं ये बैटरी बनाऊंगा, अच्छा उसका दाम दस गुना ज़्यादा आ रहा है लिथियम आयन से, कोई क्यों खरीदेगा? ये समझना बहुत ज़रूरी है। आपको हर एक पहलू पे ध्यान देना होगा और इकोनॉमिक्स फाइनल बॉस है, एकदम ध्यान दें। इकोनॉमिक्स को बहुत लोग आ, मतलब दबा के चलते हैं, पिट जाते हैं, ये समझना भी ज़रूरी है। तो ये था मेरा प्रेजेंटेशन फेल्ड Green TECH के बारे में। उम्मीद करता हूँ आपको अच्छा लगा, कुछ सीखने को मिला हो, कुछ समझ में आओ। अगर ऐसा है लाइक करते हैं, दोस्तों शेयर करते हैं, उससे मेरा काफ़ी भला होगा। नहीं अच्छा लगा, नहीं पसंद है, कोई बात नहीं, आप डिसलाइक दबा सकते हैं। मैं कहूँगा डिसलाइक दो बार दबाएं, उससे मुझे पता चले वो कितना नापसंद हुआ है। मैं आपसे कहूँगा कि कमेंट लेकर मैं हर कमेंट को पढ़ने की कोशिश करता हूँ। आपसे कहूँगा सब्सक्राइब कीजिए, बेल दबाइए अगर आप नहीं है तो। आपने मेरा वीडियो देखा, जानकर मुझे बहुत खुशी हुई। धन्यवाद।